दोस्तो अगर आपने गुल्ली गुल्ली और जोकर और स्टोरी का पार्ट 1-2 अभी तक नहीं देखा तो आप पहले उसे देख लें पिछली वीडियो में हमने देखा कि रॉड आके इन दोनों को बचा लेता है और इने अपने साथ ले जाता है ये लोग जोकर के ही गाओं में आ जाते हैं तभी इस सामने जोकर को देख लेते हैं मगर एक शोर से ये लोग गुल्ली तक आप हुसते हैं मगर तभी जोकर भी यहां आ जाता है इससे पहले इन तीनों पे हमला करे यह लटखडा के गिर जाता है और तीनों यहां से भाग जाते हैं जोकर भी यहां से उड़ जाता है और यह गुल्ली को आजात करने लगते हैं मगर जोकर यहीं होता है और इससे पहले जोकर इन पे हम के तलाशी लेने पे इनको जोकर का हथियार मिल जाता है मगर जोकर उसी की तलाश में हाँ बाबा के साथ आता है और इनके पूरे घर में आग लगा देता है चलिए अब आगे की स्टोरी देखते हैं चारो घर के अंदर घबराय बैठे हुए है रॉट कहता है कि यह ज़रूर जोकर है वो हमें मारने आया होगा याग तो धीरे धीरे पैलती जा रही है शौन कहता है कि रॉट जल्दी चारो तरफ बश की दिवार बना दो बुल्ली कहता है कि याग तो अभी से बश को पिगलाने लगा ऐसे तो हम मारे जाएंगे यह थियार अपने आप हिल रहा है रॉट कहता है कि गुली बुली शौन जल्दी मुझे पकड़ लो इस हथियार में हल चल हो रही है यह हथियार के मदद से बाहर आ गए मगर जोकर और बाबा तो यहां है ही नहीं शौन कहता है कि हमारा घर तो पुरा जल रहा है यह दोनों नहीं पे चिपे हुए है जोकर कहता है कि तु तु तुम ही लोगों ने मेरा हथियार चुराया है उसको मुझे लोटा दो मैं तुम्हें जाने दूँगा गुल्ले कहता है कि अगर ऐसी बात है तो पहले बाबा को ठीक करो बाबा ने इन पे हमला कर दिया रॉट कहता है कि अगर ये हथियार चाहिए तो आजाद करो बाबा को ये जोकर तो कहीं गायब हो गया गुल्ले इन से कहता है कि ये जोकर यहीं कहीं होगा इसको टेलिपोर्ट करना आता है सब साधान रहो यह अब तो पोर्टल में चले गए बाबा कहते हैं कि यह पोर्टल कहां से आया बीज में यह सब मेरे हथियार की वज़े से हुआ है मैं अब खुद को दाकत्वर तो नहीं बना सकता हूँ पर तुम्हें ज़रूर जाकत और बनाऊंगा मैं इसने तो बाबा को एक और इंजेक्शन लगा दिया यह लोग किसी घर में आप पहुचे हैं चारों बाहर आने लगे यह तो उसी जोकर का गाउ है मगर यहां चंगो और मंगू इनके ही इंतिजार में बैठे हुए हैं बुल्ले कहता है कि रॉट तुमने हमें फिर से बचा लिया मगर हम बाबा को ठीक कैसे करेंगे रॉट कहता है कि जोकर के आने से पहले पूरे गाउं की तलाशी करते हैं यहां कुछ तो हमें मिल ही जाएगा यह दोनों इनका पीछा करने लगे मंगू कहता है कि वो तो जोकर का अथियार है ना हमें उससे वो छिनना होगा चारों अलग-अलग जगह तलाशी लेने जा रहे हैं यह दोनों रॉट के पास ही आ चुके हैं इन लोगों ने अथियार रॉट से ले लिया रॉट कहता है कि वो अथियार लॉटा दो मुझे वरना अच्छा नहीं होगा गुल्ली ने इस सब देख लिया बुल्ली शौन जल्दी यहां आओ रॉट पे हमला हुआ है इन दोनों ने गुल्ली को देख लिया इसने तो गुल्ली को गैब कर दिया यह वापस पिंजरे में आ चुका है यह कहता है कि थोड़ा बहुत तो मैं भी इसको इसको इस्तमाल कर ही लेता हूँ जिसको आना है आ जाओ सब को देख लूँगा मैं बुल्ली और शौन छिपके यह सब देख रहे हैं यह दोनों चड़ी को जोकर को लोटाने जा रहे हैं रॉड ने मौका मिलते हैं इनको बर्थ में जमा दिया गुल्ली कहता है कि इनके निकलने से पहले हमें बाबा का इलाज ढूनना होगा चारों मिलके गाँ में बाबा का इलाज ढून रहे हैं मगर यहां के जोकर और बाबा खुदा आ चुके हैं और बाबा और भी खतरनाक हो गए हैं जोकर इनके जमा देख के कहता है कि यह क्या हो चुका है तुम्हें और ये तुमारे हाथों में मेरा अथियार कैसे है इसमें बग तोड़ दिया जोकर हमने हाँ अपनी जान जोके में डालके तुमारा अथियार चुरा लिया है वो चारों यही है, जल्री वापस ले लो हाहा, अब मुझे कोई नई रोक सकता है इस दुनिया पे अब मेरा राज होगा ये सामने तो शौन खड़ा है बाबा जा के उसको पकड़ो बाबा के एक ही वार में शौन बिभोश हो गया और इन लोगों ने इसको बांग के लटका दिया है जोकर कहता है कि अब इसके साथियों को ढूंडो सभी को साथ में मौत की नीन सुला देंगे शौन तो होश में है इसके हाथों में इंजेक्शन कैसा है ये इसका तो कोई ऐसर ही नहीं हुआ बाबा ने इकी वात में पूरे घर को उड़ा दिया जोकर कहता है कि आखिर ये तीनों कहां पे है एक काम करते हैं उसको चलके मार देते हैं क्या पता फिर तीनों खुदी बाहर आ जाएं यहां तो गुली पहले से मौजूद है योकर ने इसको पकड़ लिया बहुत परिशान क्या है तुमने चलो बताओ बाकी दोनों कहां पे हैं ये ऐसे नहीं बताएगा लगा है लगता इस इंजेक्शन में इनकी दवा ही थी ये तो यहां से उड़के कहीं जाने लगे बाबा को ऐसा करता देख के ये तीनों हैरान है जोकर ये क्या हो गया इसको जोकर कहता है कि मुझे नहीं पता है उसको छोड़ो वो तो खुदी वापस आ जाएगा हम बाकि दोनों की तलाश करते हैं वो मासक वाला और वो मोटा इनसान ये दोनों यहां पेड़ पे चड़ी हुए है बाबा तो यहां वापस आ गए और अब तो ये पूरे ठीक हो चुके है जो कर ये देखके बहुत हैरान है ये नामुम्किन है तुम कैसे ठीक हुए ये बाबा को दुबार अवश्मे करने की कोशिश करने लगा ट्रॉड में फॉर्ण आंके इनको जमा दिया बाबा कहता है कि तुम लोग इससे दूर हो जाओ अब इसको मैं देखता हूँ उन्हें इन सभी को जला दिया शौन खैटा है कि आरे हम दोनों को भी तो निकालो मेरा सेर घूम रहे यहाँ पे आखिरकार इन सभी का इस जोकर से पीछा छूटा दोस्तों आप कोई वीडियो कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें